Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित आरपीएससी 1st Grade शिक्षक भर्ती परीक्षा 2022 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार प्रथम पेपर के सिलेबस में दोस्तों भारतीय इतिहास के अंदर गुप्त काल व मुगल काल, साहित्य, कला और स्थापत्य का विकास से संबंधित एक पॉइंट दे रखा है। और दोस्तों उस टॉपिक से संबंधित आज मैं आपको टॉप 60 प्रश्न करवाने वाला हूं। ये प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। प्रथम पेपर के लिए ये महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों के बाहर कुछ नहीं जाएगा इस टॉपिक में से, और परीक्षा में जाने से पहले ये सारे के सारे प्रश्न हैं वो आपको पढ़ने हैं। और अगर आपने पिछली क्लासें नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको अलग-अलग फोल्डर मिल जाएंगे। 1st Grade model paper, 1st Grade भारतीय इतिहास, 1st Grade Rajasthan कला संस्कृति, 1st Grade Rajasthan भूगोल, 1st Grade school management, 1st Grade Hindi व्याकरण, तो ये सारे के सारे जो फोल्डर बने हुए हैं ये फर्स्ट पेपर के सिलेबस के अनुसार ही है। तो आप वहां जाकर पिछली क्लासें जरूर देखें और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। इसमें देखिए, इनमें से कौन सा गुप्तकालीन मंदिर ईंटों से निर्मित है? बताइए कौन सा गुप्तकालीन मंदिर है ईंटों से निर्मित है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, एक तो है भीतर गांव का मंदिर और एक है सिरपुर का मंदिर। ये दोनों मंदिर हैं ये दोस्तों ईंटों से निर्मित है। याद रखना ये गुप्तकालीन मंदिर है, गुप्तकाल सिलेबस में है। आप सिलेबस में देखोगे तो पता लग जाएगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त दोनों, छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। और इसमें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ स्थापत्य कला साहित्य, सिर्फ इसी की बात हो रही है, कला साहित्य की, ठीक है, स्थापत्य कला की। बाकी इसमें युद्ध के बारे में नहीं पूछा गया है, सिलेबस में भी नहीं है वो। तो यहाँ पर छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए, मुंडित सिर वाली गुप्तकालीन बुद्ध मूर्ति प्राप्त हुई है। मुंडित सिर वाली गुप्तकालीन बुद्ध मूर्ति प्राप्त हुई है। तो दोस्तों ये कहाँ से प्राप्त हुई है? ये दोस्तों मान कुंवर प्रयागराज से प्राप्त हुई है। दोस्तों ये मुंडित सिर वाली गुप्तकालीन बुद्ध मूर्ति, यहाँ पर ब नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तीन नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, सुमेलित कीजिए और सही समूह को चुने। दोस्तों एक तरफ सूची फर्स्ट में मंदिर है, सूची सेकंड में स्थान दे रखा है। अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है कि कौन सा इसमें सत्य है, ठीक है। देखिए दशावतार मंदिर, दोस्तों दशावतार मंदिर है ये देवगढ़ में है। दोस्तों कहाँ पर है? देवगढ़ में है, ठीक है। दशावतार मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों ये देवगढ़ में है। विष्णु मंदिर कहाँ पर है? दोस्तों ये विष्णु मंदिर है ये तिगवा में है। कहाँ पर है? तिगवा में। शिव मंदिर कहाँ पर है दोस्तों? शिव मंदिर भूमरा में है, भूमरा का शिव मंदिर, ठीक है। लक्ष्मण मंदिर कहाँ पर है दोस्तों? ये लक्ष्मण मंदिर है, ये सिरपुर में है। कहाँ पर है? सिरपुर में। और पार्वती मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों नाचना कुठार में है ये पार्वती मंदिर, ठीक है। ये सारे के सारे गुप्तकालीन मंदिर है दोस्तों। राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा? दो पाँच चार तीन दो एक, पाँच चार तीन दो एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर देखिए बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, हरिसेन द्वारा रचित प्रयाग प्रशस्ति की भाषा है। हरिसेन द्वारा रचित प्रयाग प्रशस्ति की भाषा है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है संस्कृत। तो यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, संस्कृत इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए पांच नंबर का प्रश्न है, गुप्तकालीन महिषासुर मर्दिनी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? गुप्तकालीन महिषासुर मर्दिनी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये उदयगिरी से प्राप्त हुई है, उदयगिरी से। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उदयगिरी से प्राप्त हुई है। आगे देखिए सिक्स नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में तत्कालीन प्रशासन में भ्रष्टाचार पर प्रकाश पड़ता है? निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में तत्कालीन प्रशासन में भ्रष्टाचार पर प्रकाश पड़ता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा, मृच्छकटिकम। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे सात नंबर का प्रश्न है, किस शासक के शासनकाल में चीनी तीर्थयात्री फाह्यान आया था? दोस्तों जो चीनी यात्री फाह्यान आया था, ठीक है, वो किसके काल में आया था? तो दोस्तों ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के काल में आया था। यहाँ पर छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक है दोस्तों हेनसान था, ठीक है, उसके समय में दोस्तों हर्षवर्धन आया था, सॉरी हेनसान जो चीनी यात्री था। देखिए दो चीनी यात्रियों का विशेषकर उल्लेख मिलता है, एक तो फाह्यान का और एक हेनसान का। फाह्यान आया था चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में और हेनसान आया था हर्षवर्धन के शासनकाल में। तो आप ऐसे है याद रख सकते हैं उसको भी, ठीक है। यहाँ पर छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए गुप्तकालीन दशावतार मंदिर कहाँ स्थित है? गुप्तकालीन दशावतार मंदिर कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा देवगढ़ में स्थित है दोस्तों, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। और मंदिर के बारे में दोस्तों प्रश्न पूछा भी गया है। नौ नंबर का प्रश्न है, ग्वालियर के निकट बाघ की गुफाएं निम्नलिखित में से किस युग की चित्रकला का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व करती है? ग्वालियर के निकट बाघ की गुफाएं निम्नलिखित में से किस युग की चित्रकला का प्रतिनिधित्व करती है? अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तों गुप्त युग में। यहाँ पर बे नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा गुप्त युग में, ठीक है। आगे देखिए दस नंबर का प्रश्न, इसमें देखिए अजंता की गुफाओं में सबसे प्राचीन गुफा चित्र कौन से हैं?
अजंता की गुफाओं में सबसे प्राचीन गुफा चित्र कौन से हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें नौ और दस। ठीक है, यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नौ और दस। ग्यारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से कौन सा सम्राट कुशल संगीतज्ञ भी था? निम्न में से कौन सा सम्राट कुशल संगीतज्ञ भी था? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें समुद्रगुप्त। तो इसमें छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त, इसका राइट आंसर। बारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन है? अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कालिदास। कालिदास हैं, इन्होंने दोस्तों ये अभिज्ञान शाकुंतलम लिखा है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर छह नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस काल में मंदिरों की वास्तुकला में सर्वप्रथम गंगा और यमुना की आकृतियां आती है? किस काल के मंदिरों की वास्तुकला में सर्वप्रथम गंगा और यमुना की आकृतियां आती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है गुप्त काल में। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। चौदह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, व्रत संहिता की रचना किसने की थी? व्रत संहिता की रचना किसने की थी? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वराहमिहिर ने व्रत संहिता की रचना की थी। यहाँ पर the number का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वराहमिहिर ने। आगे देखिए, गुप्त युगीन ब्रह्म अभिलेख से युक्त जैन प्रतिमाएं मिली हैं। गुप्त युगीन ब्रह्म अभिलेख से युक्त जैन प्रतिमाएं मिली है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दुर्जनपुर। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दुर्जनपुर, इसका सही उत्तर। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे समुद्रगुप्त प्रसन्न होने पर कुबेर तथा रुष्ट होने पर यमराज के समान था, यह जानकारी प्राप्त होती है। बताइए यह जानकारी कौन से अभिलेख से प्राप्त होती है? दोस्तों वो है एरण अभिलेख से अपने को यह जानकारी प्राप्त होती है। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए सत्रह नंबर का प्रश्न है, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? समुद्रगुप्त के प्र, के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? तो दोस्तों जहांगीर का लेख मिलता है। किसका लेख मिलता है? जहांगीर का। राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, जहांगीर का उल्लेख मिलता है। आगे देखिए, अष्टांग हृदय किसकी रचना है? अष्टांग हृदय किसकी रचना है? तो दोस्तों ये वाग्भट की रचना है अष्टांग हृदय। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, चंद्रगुप्त के नौ रत्नों में से निम्न में से कौन फलित ज्योतिष से संबंधित था? चंद्रगुप्त के नौ रत्नों में से निम्न में से कौन फलित ज्योतिष से संबंधित था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों यहाँ पे देखिए सपनक। ये प्रश्न काफी बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। चंद्रगुप्त के नौ रत्नों में से कौन है दोस्तों? फलित, सॉरी इसमें दलित कर लेना, ठीक है, दलित ज्योतिषी ज्योतिष था, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सपनक। तो यहाँ पर सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किन दो गुप्त शासकों को उनके सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दिखाया गया है? बताइए, किन दो गुप्त शासकों को उनके सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दिखाया गया है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों समुद्रगुप्त और कुमारगुप्त को, ठीक है, समुद्रगुप्त और कुमारगुप्त इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे गणित सार संग्रह के लेखक हैं। गणित सार संग्रह के लेखक कौन है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों महावीराचार्य। महावीराचार्य हैं, इन्होंने गणित सार संग्रह की रचना की, तो इसमें right answer A number option हो जाएगा। देखिए ये जो प्रश्न है वो सारे के सारे आपको देखने जरूरी है, क्योंकि पता नहीं कब कौन सा प्रश्न है वो आपके लिए काम आ जाए। देखिए हबीब उल सियार किसने लिखी? हबीब उल सियार किसने लिखी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मिर्जा मिर्जा हैदर दुगलत। मिर्जा हैदर दुगलत ने हबीब उल सियार लिखी। यहाँ पे इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें रात गुप्त काल और मुगल काल की जो स्थापत्य कला है, मंदिर है, ठीक है, वास्तुकला है, उससे संबंधित ये प्रश्न है, ठीक है। तो आपको अपने आकलन तो पता चल गया होगा कि आपका स्कोर है वो क्या रह रहा है, कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं, तो आप तैयारी का भी आकलन कर सकते हैं। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। और परीक्षा में जाने से पहले दोस्तों कम से कम आपको पंद्रह मॉडल पेपरों का टेस्ट अवश्य देकर जाना है। आप प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा 1st Grade मॉडल पेपर के नाम से। अगर आप नए हैं तो कम से कम पंद्रह मॉडल पेपर का टेस्ट है वो अवश्य देकर जाएं, और पुराने हैं तो दोस्तों सारे के सारे देख कर जाएं, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा 1st Grade मॉडल पेपर के नाम से, वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछले मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। देखिए यहाँ पे बाग ए नीलोफर का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया? बाग ए नीलोफर का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों बाबर ने। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा बाबर ने। आगे देखिए, किन मुगल बादशाहों के मकबरे भारत में नहीं है? किन मुगल बादशाहों के मकबरे भारत में नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा देखिए दोस्तों यहाँ पे बाबर और बहादुर शाह जफर का मकबरा भारत में नहीं है। दोस्तों बाबर का मकबरा है ये अफगानिस्तान में है, और बहादुर शाह जफर का मकबरा है ये दोस्तों म्यांमार यानी कि बर्मा में है, ठीक है, बर्मा में है बहादुर शाह जफर का दोस्तों मकबरा, और बाबर का अफगानिस्तान में है। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही।
आगे देखिए 25 नंबर का प्रश्न है, भीमसेन की नुस्खा ए दिलखुश निम्न में मुगल गतिविधियों की जानकारी के लिए एक प्रमुख स्रोत है। भीमसेन की नुस्खा ए दिलखुश निम्न में से यानी कि निम्न में मुगल गतिविधियों की जानकारी के लिए एक प्रमुख स्रोत है। बताइए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा। बताइए कहाँ की मुगल गतिविधियों की जानकारी प्राप्त होती है? भीमसेन की नुस्खा ए दिलखुश से। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों दक्कन की जानकारी मिलती है दोस्तों। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 26 नंबर का प्रश्न है, शाहजहां ने अपनी ज्येष्ठ पुत्री जहां आरा के सम्मान में एक मस्जिद का निर्माण करवाया था, वह मस्जिद कहाँ स्थित है? बताइए दोस्तों। जो वो मस्जिद है वो आगरा में स्थित है। ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, आगरा में स्थित है। आगे देखिए, किस सुल्तान के मकबरे में दोहरे गुंबद का प्रयोग हुआ है? किस सुल्तान के मकबरे में दोहरे गुंबद का प्रयोग हुआ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों हुमायूं। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा हुमायूं। आठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, दुनिया के नामी मयूर सिंहासन को किस इमारत में रखा गया था? दुनिया के नामी मयूर सिंहासन को किस इमारत में रखा गया था? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों दीवाने आम। यहाँ पर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा दीवाने आम। आगे देखिए, सिरे अकबर किसका फारसी अनुवाद है? सिरे अकबर किसका फारसी अनुवाद है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उपनिषदों का ये फारसी अनुवाद है सिरे अकबर। यहाँ पर बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अकबर के दरबार में कौन एक महान संगीतज्ञ था? अकबर के दरबार में कौन एक महान संगीतज्ञ था? राइट आंसर हो जाएगा तानसेन। यहाँ पर छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा तानसेन। आगे देखिए, मुगल वंश के किस इमारत के डिजाइन और वास्तुकला से उस्ताद ईसा खां संबंधित है? मुगल वंश के किस इमारत के डिजाइनर सॉरी मुगल वंश के किस इमारत के डिजाइन और वास्तुकला से उस्ताद ईसा खां संबंधित है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों ताजमहल। ठीक है, ताजमहल की डिजाइन और वास्तुकला ये दोस्तों के उस्ताद कौन थे? तो इंसा खां थे। कौन थे? इंसा खां। ठीक है, तो यहाँ पर बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अकबर के चित्रकारों में कौन कहार का पुत्र था? अकबर के चित्रकारों में कौन कहार का पुत्र था? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें कहार का पुत्र था इसमें दसवंत। राइट आंसर इसमें बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, दसवंत। आगे देखिए, हुमायूं नामा को किसने लिखा? दोस्तों ये तो सभी को पता होगा, गुलबदन बेगम ने लिखा था हुमायूं नामा को। राइट आंसर इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, ये इनकी बेटी थी। आगे देखिए, आगरा के किले की मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? आगरा के किले की मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों शाहजहां ने। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां ने। ठीक है, आगे देखिए, कौन सा मुगल शासक वीणा बजाने का शौकीन था? बताइए कौन सा मुगल शासक वीणा बजाने का शौकीन था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों औरंगजेब। यहाँ पर छह नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब। आगे देखिए छत्तीस नंबर का प्रश्न है, बाबर द्वारा किस भाषा में तुजुक ए बाबरी लिखी गई थी? बाबर द्वारा किस भाषा में तुजुक ए बाबरी बाबरी लिखी गई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों तुर्की। ब नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा तुर्की। आगे देखिए सैंतीस नंबर का प्रश्न है, हुमायूं के मकबरे का निर्माण किसने करवाया था? हुमायूं के मकबरे का निर्माण किसने करवाया था? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों हाजी बेगम ने करवाया था हुमायूं के मकबरे का निर्माण। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस इतिहासकार ने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा है? किस इतिहासकार ने अकबर को इस्लाम का शत्रु कहा है? तो दोस्तों इस्लाम का शत्रु किसने कहा? बदायूनी ने कहा दोस्तों अकबर को। राइट आंसर हो जाएगा बे नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे किस मुगल शासक ने राम सीता के अंकन से युक्त सिक्के चलवाए? किस मुगल शासक ने राम सीता के अंकन से युक्त सिक्के चलवाए? राइट आंसर हो जाएगा वो सिक्के चलवाए दोस्तों अकबर ने, अकबर ने चलाए। बे नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए तुजुक ए जहांगीरी किसने लिखी? तुजुक ए जहांगीरी ये किसने लिखी? ये लिखी दोस्तों किसने? तो दोस्तों ये जहांगीर ने लिखी। तो यहाँ पर अपना इसमें right answer A number option हो जाएगा। आगे देखिए मुगल काल में चित्रकला का प्रारंभ किसने किया था? मुगल काल में चित्रकला का प्रारंभ किसने किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों किसने किया था? तो ये हुमायूं ने किया था। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, हुमायूं ने किया था। आगे देखिए अकबर का मकबरा कहाँ है? अकबर का मकबरा कहाँ है? तो दोस्तों ये सिकंदरा में है अकबर का मकबरा। छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों शाहजहां ने करवाया था ये निर्माण। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए फतवा ए आलमगिरी के नाम से इस्लामिक कानूनों का पूर्ण रूप से वर्णन मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस शासक की आज्ञा से लिपिबद्ध किया गया? फतवा ए आलमगिरी के नाम से इस्लामिक कानूनों का पूर्ण रूप से वर्णन मध्यकालीन भारत के निम्नलिखित में से किस शासक की आज्ञा से लिपिबद्ध किया गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है औरंगजेब। बे नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब। आगे देखिए 45 नंबर का प्रश्न है, निकोली मनुची जिसने औरंगजेब के शासनकाल का विवरण है दिया था वो दोस्तों निवासी था। सीधा समय अगर यहाँ पे बोलूं तो दोस्तों ये एक इतिहासकार था, ठीक है, निकोली मनुची। और ये औरंगजेब के बाद में चार पांच जो मुगल शासक थे उनके शासनकाल में भी ये रहा था, ठीक है। और ये कहाँ का निवासी था? तो दोस्तों ये वेनिस का निवासी था। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन सही, वेनिस का निवासी था। आगे देखिए, शाहजहां ने किस संगीतज्ञ को गुण समुद्र की पदवी प्रदान की? शाहजहां ने किस संगीतज्ञ को गुण समुद्र की पदवी प्रदान की? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों लाल खां। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, लाल खां इसका सही उत्तर। आगे देखिए सैंतालीस नंबर का प्रश्न है, किस स्मारक को दक्कन का ताजमहल कहा जाता है? किस स्मारक को दक्कन का ताजमहल कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बीबी का मकबरा। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बीबी का मकबरा। आगे देखिए, वह कौन सा हिंदू चित्रकार था जो जहांगीर द्वारा ईरान के शाह अब्बास प्रथम का छायाचित्र बनाने के लिए भेजा गया था? वह कौन सा हिंदू चित्रकार था जो जहांगीर द्वारा ईरान के शाह अब्बास प्रथम का छायाचित्र बनाने के लिए भेजा गया था? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों बिशनदास। याद रखना बिशनदास, बे नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किसके शासनकाल को स्थापत्य काल कला का स्वर्णकाल कहा जाता है? किसके शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णकाल कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है साझा। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा साझा। आगे देखिए, पादशाहनामा के लेखक कौन थे? पादशाहनामा के लेखक कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद अमीन कजविनी। मोहम्मद अमीन कजविनी ये पादशाहनामा के लेखक थे। The number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आईने अकबरी के लेखक कौन थे? दोस्तों आईने अकबरी के लेखक हैं वो अबुल फजल थे। छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा अबुल फजल। आगे देखिए, पंचतंत्र का फारसी अनुवाद किसने किया? तो दोस्तों ये तो सभी को पता होगा, अबुल फजल ने पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद किया था, ठीक है। राइट आंसर इसमें एन नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, सुप्रसिद्ध कृति तबकात ए अकबरी की रचना किसने की? सुप्रसिद्ध कृति तबकात ए अकबरी की रचना किसने की? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों निजामुद्दीन अहमद ने। ब नंबर का ऑप्शन राइट आंसर निजामुद्दीन अहमद ने। आगे देखिए, तह फलूत हिंद रचना किस विषय से संबंधित है? तह फलूत हिंद रचना किस विषय से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों संगीत से संबंधित है ये। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और आगे देखिए, इसमें औरंगजेब के समय में लिखी गई पुस्तक फतवा ए आलमगिरी का संबंध है। औरंगजेब के समय में लिखी गई पुस्तक है फतवा ए आलमगिरी का संबंध है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कानून संहिता से। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर कानून संहिता से। आगे देखिए, किस चित्रकार को जहांगीर ने फारस भेजा था? किस चित्रकार को जहांगीर ने फारस भेजा था? राइट आंसर हो जाएगा वो है बिशनदास को। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। और किसका? तो दोस्तों ईरान के शाह अब्बास प्रथम का छायाचित्र बनाने के लिए भेजा था। आगे देखिए, पीटर मुंडी जिसने दुर्भिक्ष की भीषण दुर्दशा का वर्णन किया है, किसके शासनकाल में भारत आया था? पीटर मुंडी, बताइए पीटर मुंडी किसके शासनकाल में भारत आया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये भारत आया था दोस्तों शाहजहां के काल में। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां के काल में। आगे देखिए, गंगा लहरी के रचनाकार कौन थे? गंगा लहरी के रचनाकार थे दोस्तों पंडित जगन्नाथ है, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, दिल्ली में स्थित लाल किला की मोती मस्जिद निर्माण किसने करवाया? दिल्ली में स्थित लाल किला की मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब ने करवाया। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। और साठ नंबर का प्रश्न देखिए, किस बादशाह ने संगीतकार लाल खां गुण समुद्र को संरक्षण प्रदान किया? किस बादशाह ने संगीतकार लाल खां गुण समुद्र को संरक्षण प्रदान किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें शाहजहां। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ मैंने आपको ये आ, मुगल और गुप्त काल में साहित्य, कला और स्थापत्य का विकास से संबंधित ये प्रश्न करवाए। बेहद शानदार टॉपिक था। और भी मैं कुछ जो टॉपिक हैं वो मैं परीक्षा से पहले आपको करवा दूंगा, ठीक है, जो महत्वपूर्ण है। और बाकी आप प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, वहाँ पे आपको अलग अलग फोल्डर मिल जाएंगे, तो आप वहाँ जाके फर्स्ट पेपर के सिलेबस के अनुसार सारी की सारी क्लासें देख सकते हैं। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।